मनोज भटके हुए मुन्तशिर का जूट पकड़ा गया आदिपूरिश की रिलीज से पहले क्या बोला था? बिल्कुल नहीं और अब क्या बोल रहे हैं? हमने रामायन नहीं बनाई है अच्छा आपको बताऊंगी लेकिन ताज्जुब है कि इन जनाब ने फिल्म में चार हजार से ज़्यादा पंक्तियां लिखी ऐसा ये खुद ही बता रहे हैं लेकिन उसके बावजूद अहंकारी रावण का अंत देख कर भी अपना अहंकार जियों का तेओं बना रखा है माफी मांगने की बजाए अब ये जितना ज्यादा बोले जा रहे हैं उत्रहे एक्सपोज हो रहे हैं जैसे इस क्लिप से ही समझ लीजी देखे आदेपुरुष रिलीस से पहले ये एबेबी नियूस पर दिबांग से इंटर्व्यू में कह रहे थे कि आदेपुरुष को न मौडनाइज किया है ना ही रामायन से अलग टेक लिया गया है अर्थात रामायन जैसी है वैसी ही हमने आदेपुरुष में दिखाई है यही कहाना शुकला जी तो आईए तीर अलटा होते ही पल्टी मार मनोज का विल्म अदिपुरुष र्स होने के बाद आप आज तक की श्वेता सिंग से बात्चीत में जवाब सुने ब्ल्म का नाम क्या है जैसा कि आपने अभी कहा श्वेता जी फिल्म का नाम है अदिपुरुष जब हम आदेपुरुष बना रहे हैं तो पहली बात तो दो तीन चीज़ें में एकदम सपस्ट कर दूँ मैंने पहले भी कहीं है और अभी सपस्ट कर देता हूँ हमने रामायन नहीं बनाई है क्या? हम रामायन से प्रेरित हैं हम फिल्म का नाम रामायन रख देते लेकिन हमें तो शुरू से ये पता था कि हम रामायन से बहुत हैवली प्रेरित हैं जैसी रामायन सुनी है पढ़ी है इक्जाक्ली यानि हूब भू वैसी बनाई है इसमें और रामायन से प्रेरित में उतना ही फर्क है जतना मनोच सिर्फ मुंतशिर में और मनोच शुकला मुंतशिर में जब ये सब कुछ करने से दाल ना गली तो ये विक्टिम कार्ड खेलने पर आ गए है तो इन्होंने जो ट्विटर पर इतना लंबा विक्टिम कार्ड खिला है उस पर अगर इनके डायलोग के लेवल पर तड़का लगाऊं तो उसका सार कुछ ऐसा होगा जैसे पूछ रहे हो